Hello everyone, welcome to BrainShocks। मेरा नाम रजत है और इस वीडियो सीरीज में हम कर रहे हैं GATE Engg Maths के previous year questions all branches. हर वीडियो में हम पाँच क्वेश्चन करते हैं। फिलहाल हमारा टॉपिक चल रहा है लिमिट, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी। और फर्स्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, limit x tends to infinite x cube minus cos x x square plus sine x square. ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम इनफाइनाइट पुट करेंगे, ठीक है, इनफाइनाइट पुट करोगे, ये infinite minus cos x, cos infinite कोई फाइनाइट वैल्यू आएगी ना, माइनस वन से लेके वन के बीच में, हमें नहीं पता क्या आएगी। तो बेसिकली न्यूमरेटर इनफाइनाइट को अप्रोच कर रहा होगा, ठीक है, जब x infinite होगा। इसी तरह डिनोमिनेटर भी, तो हमारे पास इनफाइनाइट बाय इनफाइनाइट फॉर्म बन गई। तो अब हम एल हॉस्पिटल रूल लगा सकते हैं, ठीक है। तो मैं ऊपर न्यूमरेटर को डिफ्रेंशिएशन कर सकता हूँ with respect to x, three x square plus sine x divide by two x plus two sine x cos x, ठीक है। तो two sine x divide cos x आ जाएगा साइन टू एक्स, ठीक है। और अब मैं इनफाइनाइट पुट करूंगा तो इनफाइनाइट प्लस फाइनाइट, ये भी इनफाइनाइट को अप्रोच कर रहा होगा, ये भी, तो फिर दोबारा इनफाइनाइट बाय इनफाइनाइट फॉर्म बन गई, ठीक है। फिर दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे हम, तो यहाँ पे six x plus cos x divide by two plus two cos x, two cos two x, ठीक है। अब मैं इनफाइनाइट पुट करूंगा, देखो न्यूमरेटर में x है, ये इनफाइनाइट हो जाएगा प्लस फाइनाइट, ये इनफाइनाइट को अप्रोच कर रहा होगा। नीचे क्या है, नीचे तो कोई फाइनाइट वैल्यू ही आएगी, हमें नहीं पता क्या आएगी, बट फाइनाइट वैल्यू आएगी। तो बेसिकली लिमिट हम पुट करेंगे तो ये इनफाइनाइट ही हो जाएगी, ठीक है, ऑप्शन ए, ठीक है। इसको इस तरीके से भी समझ सकते हो, अगर cos x और sin x दोनों कुछ फाइनाइट वैल्यू आएंगी माइनस वन से लेके वन के बीच में। अब इसको कोई कांस्टेंट वैल्यू भी अगर एज्यूम कर लोगे तो ऊपर देखा जाए पॉलिनोमियल बन रही है एक्स क्यूब जिसकी पावर थ्री की, ठीक है। अगर मैं cos x को कांस्टेंट एज्यूम करूँ, कोई वन मान लूँ, यहाँ पे मैं वन लिख दूँ, नीचे पॉलिनोमियल है डिग्री टू की, तो ऐसे और x infinite को अप्रोच कर रहा है। इसको आप डायरेक्टली करना चाहो तो कैसे कर सकते हो कि हमें पता है कि कभी भी x infinite को अप्रोच करे उस केस में x को डिनोमिनेटर में ले जाओ, ठीक है, ताकि वन बाय एक्स को हम जीरो कर सकें, ठीक है। अगर ऊपर नीचे मैं एक्स स्क्वायर से डिवाइड करूं divided by one plus sine x by x whole square, ठीक है। अब देखो जब x को इनफाइनाइट पुट करेंगे, नीचे आ गया तो कॉस, ये फाइनाइट वैल्यू है, नीचे इनफाइनाइट, तो ये जीरो हो गया, ठीक है। ये भी इस तरीके से जीरो हो गया, तो हमारे पास बचा क्या x, ठीक है। तो जब x infinite को अप्रोच करेगा तो ये इनफाइनाइट ही आ जाएगा, ठीक है। डायरेक्टली आप इस तरीके से करते हो, सकते हो। ये मोस्टली जब x infinite को अप्रोच कर रहा होगा तब देखना है, ठीक है। Next question in the function f x mod x plus one on the interval minus two comma zero is, ठीक है। तो सबसे पहले ये मोड फंक्शन है x प्लस वन, ठीक है, ये वी शेप बनेगा, कहाँ पे बनेगा, x plus one is equal to zero, x is equal to minus one, minus one पे जीरो है और फिर इस तरीके से, ठीक है, x is equal to zero पे वन है और x is equal to two पे वन आएगा, माइनस टू पे सॉरी, और ये जीरो, ये माइनस वन, और इसकी वैल्यू है वन, ठीक है। ये है हमारा फंक्शन एफ एक्स। फिर पूछा गया कंटिन्यूस है और डिफरेंशिएबल है। देखो कंटिन्यूस तो है, किसी भी पॉइंट पे ऐसा नहीं है कि डिफाइन नहीं है माइनस टू कोमा जीरो तक, ठीक है, तो ये कंटिन्यूस तो है, तो ऑप्शन हम सी और डी तो खत्म कर देंगे। अब क्या डिफरेंशिएबल है पूरे इंटरवल में? नहीं, ठीक है, डिफरेंशिएबल नहीं है। कहाँ पे डिफरेंशिएबल नहीं है? माइनस वन पे, ठीक है। किसी भी फंक्शन में बिल्कुल शार्प एज जहाँ पे आ गया, ठीक है, वहां पे फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा। तो डिफरेंशिएबिलिटी के लिए क्या होना चाहिए? लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, उस पॉइंट पे left hand derivative is equal to right hand derivative, ठीक है। अगर मैं माइनस वन के लेफ्ट हैंड साइड देखूँ, यहाँ पे स्लोप क्या है अगर देखा जाए, इसकी स्लोप है माइनस वन, ठीक है, नेगेटिव स्लोप है, हमें देखने की जरूरत भी नहीं है कि माइनस वन है भी नहीं है। सिमिलरली यहाँ पे स्लोप कितनी है? वन, ठीक है। तो left hand derivative right hand derivative equally नहीं है, ठीक है। अगर और अच्छे तरीके से देखना है कि एफ एक्स जो है हमारा वो मोड एक्स प्लस वन है, इसका मतलब जब एक्स जो है जीरो से माइनस टू के बीच में है, ठीक है। इसको अगर और इसको तोड़े हम बेसिकली ये माइनस वन से जब लेस देन है तब इसको माइनस लगाएंगे, ठीक है, और x प्लस वन है जब माइनस वन से लेके जीरो के बीच में, ठीक है। तो बस इसका डिफरेंशिएशन देखो, एफ डैश एक्स क्या आएगा, इसका डिफरेंशिएशन है माइनस एक्स प्लस वन का डिफरेंशिएशन माइनस वन, ठीक है, माइनस टू से लेके माइनस वन के बीच में इसकी स्लोप जो है माइनस वन है, ठीक है, और x प्लस वन का डिफरेंशिएशन वन यानी माइनस वन से लेके जीरो के बीच में, ठीक है, तो माइनस वन से लेके जीरो के बीच में इसका डिफरेंशिएशन क्या है, यानी कि स्लोप क्या है, वन। तो माइनस वन पे जो है ये डिफरेंशिएबल नहीं है, ऑप्शन बी आ जाएगा। Next question, limit x tend to zero x sine x by one by x, ठीक है, एक्स टेंड टू जीरो तो x sine one by x, ठीक है। अब ये हमने किया था पिछली वीडियो में, एक्स जीरो को अप्रोच कर रहा है साइन वन बाई एक्स, तो साइन इनफाइनाइट, ये कुछ फाइनाइट वैल्यू आएगी, ठीक है, हमें नहीं पता इनफाइनाइट पे क्या वैल्यू आएगी, बट हाँ माइनस वन से वन के बीच में आएगी, तो जीरो इंटू कोई फाइनाइट वैल्यू जीरो ही आ जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a function is continuous at a point its first derivative may or may not be exist, ठीक है, जैसे हमने इस क्वेश्चन में किया, यहाँ पे फंक्शन कंटिन्यूस था, ठीक है, अब माइनस वन पे कंटिन्यूस है बट डिफरेंशिएबल नहीं है, ठीक है, अब जरूरी नहीं है, हो भी सकता है किसी किसी फंक्शन में, किसी में नहीं भी होगा, ठीक है। तो ये हमेशा याद रखना है कि अगर किसी पॉइंट पे लिमिट एग्जिस्ट कर रही है उसके बाद उस पॉइंट पे फंक्शन कंटिन्यूस जो है हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है, मे और मे नॉट, ठीक है, थोड़ा सा समझ लो। और अगर किसी पॉइंट पे कंटिन्यूस है तो डिफरेंशिएबल हो भी सकता है कि नहीं हो सकता है, डेरिवेटिव एग्जिस्ट कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता, हमें श्योरिटी नहीं है, ठीक है, ये बेटर है। बट अगर उल्टा चले, अगर किसी पॉइंट पे डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है तो वो कंटिन्यूस भी होगा उस पॉइंट पे फंक्शन, और उसकी लिमिट भी एग्जिस्ट कर रही होगी, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, y is equal to mod x, y क्या है, मोड x है जब x लेस देन जीरो है, y is equal to x है जब x greater than equal to zero है। तो बेसिकली ये y is equal to mod function, mod x he function बन गया, ठीक है, क्योंकि अगर x ग्रेटर देन जीरो है तो यहाँ मोड लगाओ ना लगाओ एक ही बात है, हम लगा देंगे तो ये डिफाइन कर दिया, ठीक है, वही फंक्शन है सेम। तो ये बेसिकली कह रहा है कि जब x लेस देन जीरो है तो y mod x के इक्वल है, मतलब y की वैल्यू पॉजिटिव ही आएगी, और y is equal to x है जब x ग्रेटर देन जीरो है, तो बस वही मोड x का ही फंक्शन है, ग्राफ है। तो पूछ रहा है मोड x, हमें पता है कि y is not defined at x is equal to zero, नहीं गलत है, ठीक है, y define है ना x is equal to zero पे, x is equal to zero के लिए y is equal to x है तो y भी जीरो है वहाँ पे, ये चीज़ सही है, ठीक है। Y is discontinuous at x, तो y कंटिन्यूस है, ठीक है। लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए मैं यहाँ पे जीरो पुट करूंगा, ठीक है, limit x approach to zero negative mod x, ठीक है, तो जब x की वैल्यू नेगेटिव है तो ये क्या हो जाएगा, मोड x नेगेटिव हो जाएगा, इसको मैं माइनस एक्स लिखूंगा और जीरो पुट करूंगा, जीरो ही आ गया। Right hand limit, limit x approach to zero positive, यहाँ पे क्या है, x ग्रेटर देन जीरो के लिए फंक्शन है हमारा x, तो इसको जीरो पुट करूंगा, जीरो आ गया, ठीक है। Right hand limit is equal to left hand limit, दोनों साइड से हम जीरो की अप्रोच कर रहे हैं, ठीक है। अब dy by d x is discontinued, discontinuous at x is equal to zero. D y by d x क्या होगा, ये ग्राफ किसका है, y का, y और x का। और अगर मुझे dy by d x बनाना है, अगर x लेस देन जीरो है इसकी स्लोप है माइनस वन, ठीक है, और x ग्रेटर देन जीरो पे इसकी स्लोप है वन, ठीक है, इसका डिफरेंशिएट करेंगे वन आ गया, और y is equal to mod x है, x लेस देन, इसको मैं लिख देता हूँ y is equal to same last question जैसे, ठीक है। अब यहाँ पे जीरो पे एग्जिस्ट नहीं कर रहा ना, ठीक है, तो ये ग्राफ हो गया dy by d x का विद रिस्पेक्ट टू x। तो dy by d x discontinuous है at x is equal to zero, इसका मतलब वही है कि y का डेरिवेटिव एग्जिस्ट नहीं करता है x is equal to zero पे, ठीक है। तो इसी के साथ हमारे पांच क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, नहीं तो ग्रुप पे पूछ सकते हो, और वीडियोस को सीखा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.